आज हम बात करने वाले हैं Ek Phone Me 2 Whatsapp Kaise Chalaye सकते हैं। आप अपने फ़ोन में Dual Whatsapp Kaise Chalaye सकते हैं, आइए जानते हैं। तो इसके लिए मैं आपको दो तरीके बताऊंगा। दोनों तरीके में से जो तरीका आपके फ़ोन में काम करेगा आप उसे यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहला तरीका है आपके फ़ोन की सेटिंग्स से। तो इसके लिए आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करिए। सेटिंग्स में आने के बाद ऊपर सर्च का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करिए। यहाँ पर सर्च करिए डुअल ऐप और डुअल ऐप सर्च करेंगे तो एक डुअल ऐप का ऑप्शन आएगा या फिर एक ऑप्शन आएगा ऐप क्लोनर, या फिर ये सर्च करने पर अगर कुछ नहीं आएगा तो आप डायरेक्टली सर्च करिए ऐप क्लोनर। उसके बाद ये जो सर्च में ऑप्शन आएगा डुअल ऐप या फिर ऐप क्लोनर का, इस पे आप क्लिक करिए। अब उसके बाद ऐसा इंटरफेस आपके सामने आएगा। आपको कुछ एप्लीकेशन मिलेंगे आपके फ़ोन के। तो नीचे आपको मिलेगा इस टाइप से व्हाट्सअप, व्हाट्सअप पे क्लिक करिए और उसके बाद ऑप्शन आएगा क्रिएट ऐप क्लोन, इसे यहाँ से चालू करिए। उसके बाद थोड़ा सा वेट करिए। अब होम स्क्रीन पर देख सकते हैं व्हाट्सअप का दूसरा आइकन यहाँ पर ऐड हो जाएगा। तो देख सकते हैं हमारे फ़ोन में Dual Whatsapp हो चुके हैं। तो व्हाट्सअप का यहाँ पर दूसरा आइकन ऐड हो चुका है। अब यहाँ पर इस पर क्लिक करके आप अपनी आईडी बना सकते हैं। अब यहाँ पर अगर ये तरीका आपके फ़ोन में काम नहीं करेगा तो इसके लिए दूसरा तरीका है, आप अपने फ़ोन में गूगल प्ले स्टोर को ओपन करिए। उसके बाद ऊपर सर्च करिए व्हाट्सअप बिजनेस। उसके बाद ये वाला एप्लीकेशन आएगा, सर्च करने पर इसे इंस्टॉल करिए। अब यहाँ पर व्हाट्सअप बिजनेस को इंस्टॉल करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं ये एप्लीकेशन आप ओपन करेंगे और बिल्कुल सेम टू सेम आप इसमें जैसे आईडी बनाते हैं व्हाट्सएप पर उसी तरह से बना सकते हैं और इसे यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें आपको बिजनेस से रिलेटेड कुछ एडिशनल फीचर्स मिलेंगे, अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, नहीं तो नॉर्मली व्हाट्सएप की तरह आप इसे यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पर व्हाट्सएप बिजनेस में आप अपना नंबर ओटीपी एंटर करके यहाँ पर आईडी बना सकते हैं अपने दूसरे नंबर की। तो वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।